हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं ICICI prudential equity and debt fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि यह जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें ICICI prudential equity and debt fund direct growth के अंदर INVESTMENT करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो क्या आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे या फिर इससे अपना पैसा निकाल लेंगे। सबसे पहले इसकी एक साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो एक साल में जो रिटर्न है वो है चालीस पॉइंट एक सात परसेंट का रिटर्न। इसकी हम लोग बात कर लेते हैं तीन साल के रिटर्न के ऊपर में, तो तीन साल में जो रिटर्न है वो छब्बीस पॉइंट पाँच सात परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पाँच साल में इक्कीस पॉइंट चार छह परसेंट का रिटर्न है और अगर एनुअल रिटर्न देखें तो एनुअल रिटर्न है अठारह पॉइंट दो नौ परसेंट का। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी एनएवी के ऊपर में। आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है तीन सौ अस्सी रुपया अट्ठाईस पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो यह एक five star rating mutual fund है। इसे मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपया का लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है तैंतीस हजार पाँच सौ दो करोड़ का। अब बात करते हैं अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर मंथली पाँच हजार रुपया पर मंथ जमा किए होते हैं तो एक साल में आपका पैसा जमा होता है साठ हजार, आपको मिलता है सत्तर हजार छह सौ चौवन रुपया। तीन साल की बात करते हैं तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता है एक लाख अस्सी हजार, आपको मिलता है दो लाख उनसठ हजार चार सौ छिहत्तर रुपया। पाँच साल की बात करते हैं तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता है तीन लाख, आपको मिलता पाँच लाख सत्तर हजार दो सौ बहत्तर रुपया। अब अगर बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपया का लमसम किए होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख चालीस हजार सात सौ दस रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख दो हजार सात सौ पैंसठ रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख चौंसठ हजार तीन सौ बयालीस रुपया होता। अगर आपने अभी तक आप स्टॉक में अपना अकाउंट ओपन नहीं किया और करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो फिर आपको पाँच सौ से हज़ार का कैश बोनस देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ अकाउंट ओपनिंग का कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा और ना ही आपसे अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज कुछ लगेगा। इसके अंदर स्टॉक होल्डिंग देखें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो एक सौ पचपन स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज देखते हैं तो पहला नाम आता है आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र में है, NTPC limited energy, Bharti Airtel limited communication, Maruti Suzuki India limited automobile, Reliance industrial limited energy, HDFC bank limited financial, Sun pharmaceutical industrial limited health care, GOI Sovereign, oil and natural gas corporation limited energy, GOI Sovereign के क्षेत्र में है। इसकी होल्डिंग एनालिसिस को अगर हम लोग देखें तो इक्विटी पे है तिहत्तर पॉइंट एक परसेंट, डेबिट पे है बाईस पॉइंट एक परसेंट और कैश में है दो पॉइंट सात परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो फाइनेंशियल पे है बाईस पॉइंट सात, एनर्जी पे बीस पॉइंट तीन, अदर्स पे बारह पॉइंट पाँच, ऑटोमोबाइल पे बारह, कम्युनिकेशन पे सात पॉइंट सात, हेल्थ केयर पे सात पॉइंट छः, टेक्नोलॉजी पे छः पॉइंट दो, सर्विस पे पाँच पॉइंट सात और कंस्ट्रक्शन पे है पाँच पॉइंट तीन परसेंट। इसकी डेबिट सेक्टर एलोकेशन को देखें तो सोवरेन में इकतालीस पॉइंट नौ, फाइनेंशियल पे तेईस पॉइंट आठ, अदर्स पे बीस पॉइंट दो, कंस्ट्रक्शन पे सात पॉइंट सात और कम्युनिकेशन पे है छः पॉइंट पाँच परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो तेईस पॉइंट एक जीरो और पीबी रेशियो तीन पॉइंट दो नौ। मिनिमम INVESTMENT अमाउंट की बात कर लेते हैं। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना INVESTMENT स्टार्ट करना चाहते हैं तो फिर यदि आप लमसम के थ्रू स्टार्ट करेंगे तो मिनिमम आपको पाँच हज़ार रुपये का INVESTMENT करना होगा और अगर एसआईपी के थ्रू INVESTMENT करना चाहते हैं तो एक सौ रुपया से स्टार्ट कर सकते हैं। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग की बात कर लेते हैं और यहाँ पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें इस म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो बात करते हैं कि Kotak sorry ICICI prudential equity and debt fund का जो फंड रिटर्न है एक साल में चालीस पॉइंट सात का है, तीन साल में छब्बीस पॉइंट छः का, पाँच साल में इक्कीस पॉइंट पाँच का और एनुअल है अठारह पॉइंट तीन का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न है यानी कि कैटेगरी क्या आना चाहिए, हाइब्रिड aggressive hybrid fund का जो एवरेज रिटर्न रहता है एक साल में तीस पॉइंट आठ का, तीन साल में सोलह पॉइंट छः का, पाँच साल में चौदह पॉइंट छः का। तो यहाँ से देखा जाए तो ये म्यूचुअल फंड हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से भी ज़्यादा रिटर्न निकाल करके दे रहा है, चाहे बात करें एक साल का या बात करें तीन साल का या फिर बात करें पाँच साल का। तो अगर एक आप हाइब्रिड एग्रेसिव फंड देख रहे हैं तो ये फिर आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर INVESTMENT कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे। अगर इसके आसपास आपको इसी तरीके का सिमिलर फंड्स देखना हो तो वो है ICICI prudential equity and debt fund direct growth, quant absolute fund direct growth, Edelweiss aggressive hybrid fund direct growth, Franklin India equity hybrid fund direct growth, Canara Robeco equity hybrid fund direct growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स हैं। इसकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इसका एक्सपेंस रेशियो है वन पॉइंट जीरो टू परसेंट का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा तीन सौ पैंसठ दिनों के अंदर यानी कि एक साल के अंदर आप अपना INVESTMENT वाला पैसा तीस परसेंट से ज़्यादा निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का यहाँ पे एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब हम लोग बात करते हैं इसके fund house and investment objects को लेकर के।
ICICI Prudential mutual fund total assist में इंडिया पे नंबर तीन पे रैंक करता है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है छह लाख अट्ठासी हजार नौ सौ उन्नीस करोड़ का। बात करते हैं ICICI prudential equity and debt fund direct growth. ये एक हाइब्रिड म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है icici prudential mutual fund की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। एस नारायण, मनीष बंथिया, अतुल अतुल पटेल अभी इसका करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करेंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है छह लाख अट्ठासी हजार नौ सौ उन्नीस करोड़ का और लेटेस्ट ने भी है तीन सौ अस्सी रुपया अट्ठाईस पैसा। बात करते हैं ICICI prudential equity and debt fund direct growth. ये एक काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हजार रुपया का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा तीन सौ पैंसठ दिनों के अंदर अपना INVESTMENT का तीस परसेंट से ज़्यादा निकालेंगे तो फिर आपको यहाँ पे एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया ICICI prudential and debt fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।